आरोग्य अंक में हरीतकी भुंक्ष्व राजन, हड़ड़ के स्वास्थ्यवर्धक गुण। हड़ड़ या हर्रे एक ऐसा स्वयं सिद्ध रसायन है जिसके अनुपान भेद से सेवन करने पर रोग नहीं होते। विशुद्ध निरोग गौ के मूत्र को मिट्टी के पात्र में छान करके उसमें छोटी हड़ड़ प्राय 100 ग्राम या 200 ग्राम डाल दें। 24 घंटे के बाद उसे निकाल करके एक सप्ताह छाया में सुखाएँ। इसके बाद गोघृत में मंदाग्नि से उसे भून करके काला नमक मिला दें। तदनंतर चौड़ी शीशी में रख लें। नित्य दोपहर में भोजन के बाद तथा रात्रि में सोते समय एक एक हड़ड़ जल के साथ चबा लिया करें। इससे जीवन में कभी उदर विकार, मल अवरोध होगा ही नहीं, क्योंकि सर्वेषाम एव रोगानाम निदानम कुपिता मला, अर्थात सभी रोगों की जड़ कुपित हुआ मल ही है, ऐसा कहा गया है। हारित संहिता जो कि आयुर्वेद का प्राचीन तथा प्रमाणिक ग्रंथ है, उसमें हारित मुनि ने शिष्य भाव से महामुनि अगस्त से आरोग्य संबंधी जो प्रश्न किए, उसमें सर्वाधिक गुण हड़ड़ के बताए गए हैं। हड़ड़ को शिवा स्वरूप माता पार्वती कहा है। वैद्य शिरोमणि लोलिम्बराज ने अपने वैद्य जीवन ग्रंथ में श्वास कांस की औषधि में हड़ड़ को शिवा नाम से संबोधित किया है। लोलिम्बराज अपनी प्रीतमा धर्मपत्नी से कहते हैं कि प्रिय घन अर्थात मोथा, विष सौंठ और शिवा हड़ड़, इसको सम मात्रा में लेकर के फिर उसके बराबर पुराना गुड़ मिला करके गोली बना तीन दिन नित्य उसे चूसे तो रोगी के श्वास कांस ऐसे भाग जाएँ जैसे वरांगना के सहचर्य से शीत पलायन कर जाता है। तदनुसार एक वैद्य ने एक राजा को ऋतु के अनुरूप हड़ड़ के सेवन की विधि बतलाते हुए आशीर्वाद दिया। कहा है, हे राजन, आप ऋतु के अनुरूप हड़ड़ का सेवन इस प्रकार करें। हे राजन, जैसे ऋतु के अनुरूप ग्रीष्म ऋतु में हरीतकी के बराबर गुड़ के साथ और वर्षा में सेंधा नमक के साथ, शरद काल में आंवला के चूर्ण के साथ, हेमंत काल में सौंठ के साथ, शीर में छोटी पीपल के साथ तथा बसंत में शहद के साथ हड़ड़ का सेवन करने से रोगों का नाश हो जाता है। उसी प्रकार आपके शत्रु नष्ट हो जाएँ।
हारित संहिता में हरड़ की महिमा इस प्रकार बताई गई है। छोटी हरड़ भून करके थोड़ा सेंधा या काला नमक मिला करके चूर्ण बना लें, उसमें से थोड़ा सा भोजन के साथ ले लिया करें तो वह हरड़ बुद्धि, बल एवं इंद्रियों में कार्य करने की क्षमता उत्पन्न करती है और वात, पित्त, कफ इन त्रिदोषों का मूलतः शमन करती है तथा मलमूत्र, पसीना आदि दुर्गंधित मलों को संशोधित करके बाहर निकालती है। इस प्रकार हरीतकी के महात्म्य में एक प्रसंग और देखें। कोई सुयोग्य वैद्य राजा को उपदेश देता है कि हे राजन, आप अनेक कटुक, कुटज, कषाय आदि औषधि ना खा करके केवल हरड़ का ही नित्य सेवन करें। ये माता शिवा के समान हितकारणी है। माता कभी किसी कारणवश कुपित हो भी सकती है, परंतु उदर में स्थित हरड़ कभी कुपित नहीं होगी। हरड़ प्रत्येक स्थिति में मनुष्य के अनेक रोग नष्ट करती है। महामुनि अगस्त तथा शिष्य भाव को प्राप्त मुनिवर हारित के हरड़ गुणात्मक इस प्रसंग से मानव मात्र को आयु, आरोग्य एवं ऐश्वर्य की वृद्धि करने के लिए प्रेरणा प्राप्त करनी चाहिए।